कभी-कभी ऐसा होता है कि हमको लगता है कि यार हमको इस दुनिया के वारे में सब पता चल गया है और फिर एक छोटी सी चीज आती है और वो हमारी सारी समझ को धराशाई कर देती है फिर हमको लगता है गयार हम तो जबरदस्ती का भ्रहम पाले बैटे थे हमको तो कुछ भी नहीं पता है साइंस के इतिहास में ऐसी एक खोज है जिसने विज्ञान और वैज्ञानिकों के सारे अहंकार को धूल चटा दी थी पिछली कुछ सदियों में अपन लोगों को बाहरी अंतरिक्ष से लेकर माइक्रोस्कोपिक लेवल तक काफी हद तक चीज़ें पता चली इन डिस्कवरीज के चलते लोगों को लगने लगा कि उन्हें दुनिया की अच्छी खासी समझ हासल हो गई है मलब वो बहुत शूर थे कि हमारे आसपास की दुनिया कैसे बनी है और कैसे काम कर रही है करीब सौ साल पहले कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई जिसने वैग्यानिकों को चौका दिया और इन्हें लेकर दुनिया आज भी हैरान है दुनिया को देखने का एक नया नजरीय हमारे सामने आया इसकी जड़ में एक बहुत चर्चित प्रेयोग है जिसने हमारी सारी समझ को सीर्शाशन करवा दिया था इस मामूली से अधने से एक्सपेरिमेंट का नाम है डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट इस experiment के बाद जो चीजने सामने आई उनसे अच्छे अच्छे scientist का दिमाग हिल गया वो इस हद तक हिल गए कि उन्होंने इन चीजों को मानने से भी इंकार कर दिया लेकिन जो सामने है उसे नकारा कैसे जा सकता है इस वीडियो में हम double slit experiment के बारे में बात करेंगे हम समझेंगे कि यह experiment क्या है इसके माइने क्या है और यह प्रयोग हमें किस बोड़ पर ले आया चेतना की विकास करम में मनुश्यों ने अपने आसपास के दुनिया को समझने के भरसक प्रयास किये वो समझना चाहते थे कि बहुत सूक्ष मस्तर पर यह दुनिया कैसे बनी है कुछ प्राचीन फिलोसफर्स ने यह दावा किया कि दुनिया बहुत ही छोटे छोटे एटम्स या परमाणूं से मिलकर बनी है इनका मत था कि यह एटम्स हमें साधारान आखों से दिखाई नहीं देते लेकिन यह हर पदार्थ की सबसे बुनियादी इकाई हैं और इन्हें बिवाजित नहीं किया जा सकता इनका यह दर्शन विचारों पर आधारित था लेकिन एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट्स आज से करीब 200 साल पहले सामने आए कुछ एक्सपेरिमेंट्स के दम पर यह दावा किया गया कि दुनिया में वाकई कुछ बुनियादी केमिकल एलिमेंट्स हैं और इनी elements के अनेक atoms से ये सारी दुनिया बनी है ये 19-वी सदी की शुरुवात की बात है लेकिन आगे के दशकों में बहतर microscopes और X-rays और un-radiations की खोज हुए इनके जरीये हमें और गहराई न जहागने का मौका मिला कई और experiments किये गए इनसे ये समझ आया कि पर्मानों के भीतर कुछ और भी बनियादे चीज है मालूम हुआ कि ये atoms खुद कुछ सुक्षिंतम कड़ों से बने हैं जिनें सब-atomic particles कहते हैं इन particles के गुण धर्मों का आकलन किया गया और 20-वी सदी में ये समझ बनी कि पर्मानों के भीतर मुखितर तीन तरह के सब-atomic particles होते हैं हर तरह का matter यानि पदार्थ, atoms यानि पर्मानों से बना है और सभी तरह के atoms इन सब-atomic particles से बने हैं लेकिन एक और बात थी जो बहुत प्रकट तोर पर दिख रही थी दुनिया में सब कुछ पदार्थ से नहीं बना है, सब कुछ matter ही नहीं है कुछ energy भी है, जैसे कि light प्रकाश, light एक तरह से energy radiation है पर इस energy को कहीं जाने के लिए पदार्थ की आवश्यक्ता नहीं है light vacuum में भी travel कर सकती है अंतरिक्ष में जहां पदार्थ का एक भी कण नहीं होता physics की नजर ये से देखें तो light एक electromagnetic wave है विद्ध चुम्ब की ये तरंग जैसे तालाब में कंकड गिराने पर तरंग उत्पन होती है उसी तरह ये दुनिया हमारे आसपास की और समस्त प्रम्हांट एक विद्ध और चुम्ब की ये गुणों वाले तालाब में डूबा हुआ है और इस विद्ध चुम्ब की ये शेतर से को तरंगें ट्रेवल करती है इन electromagnetic waves को हम light यानि प्रकाश की तरह महसूस करने है लेकिन अपन कैसे मानने की light का नेचर एक wave की तरह हमको तोड़ी दिख रही है हमको कहां रहा हम लाइट आ रही कहां wave है ये भी हो सकता है कि अद्रिश शिक्रों से यानि particles से मिलकर बनी और ये light के particles हमें दिखाई नहीं देते तो ये तो यार देखो debatable है मतलब light का basic nature क्या है वो wave है या particle है ये तो बहस का विशा है लंबे अर्जे तक ये बहस का विशा ही बना रहा है और फिर 19-वी सदी में एक वैग्यानिक ने इस debate को settle करने की तरफ एक कदम हुठाया इस वैग्यानिक में light के साथ एक चर्चित प्रयोग किया इसी प्रयोग को double slit experiment के नाम से जाना जाता है slit का मतलब होता है एक बहुत सक्री जगह एक छेद या दरार या जिरी जहां से कुछ निकलने की थोड़ी सी जगह हो double slit experiment में एक plate में दो जिरी यानि दो slit होती हैं दो बहुत ही सक्री openings आप इन plate की तरफ सूक्ष कणों को पार्टिकल्स को फेकेंगे तो नॉर्मल सा result दिखेगा अधिकतर कण इस plate के पार नहीं जा पाएंगे लेकिन दो slit से होते हुए कुछ बहुत चोटे चोटे कण दूसरी तरफ चले जाएंगे plate की दूसरी तरफ screen रखी होती है तो उस screen पर readings record होती है जो भी इस experiment की होती है results वो दर्ज होते हैं double slit से कणों को भेजने पर screen पर दो धारियां बनती है और ये समझा जा सकता है कि ये दो slit से जो कण निकल पाए लगबग उनी के सामने छीटे पड़ रहे हैं इसी से ये दो धारियों वाला pattern देखने को मिल रहा है लेकिन आप particles या कणों की जगा तरंगों को waves को इस दो slits के थुरू भेजते हैं तो एक अलग pattern उभर के आता है और ये pattern साधारण नहीं है हम पानी की तरंगों में प्रयोग करके देख सकते हैं इस experiment में plate के एक तरफ एक बिंदू से तरंगों को पैदा किया जाता है ये तरंगें जाकर plate से टकराती हैं ये plate तरंगों के अधिकतर हिस्से को तो रोक लेती है लेकिन waves दो slits से निकल कर, दो सकरे रास्तों से निकल कर पार हो जाती है इन दोनों slits से निकलने वाली तरंगें आपस में टकराती हैं और मिलकर एक नया wave pattern बनाती हैं तकनीकी भाषा में से interference कहते हैं slit की दूसरी तरफ screen पर ये interference pattern दर्ज हो जाता है ये pattern देखने में साधारन सा लगता है लेकिन जो भी waves की physics को समझता है थोड़ा बहुत वो कहेगा कि हाँ ठीक है दो waves के superposition से यही तो बनेगा इसकी maths करके 11 वी बारवी के बच्चे भी prove कर सकते हैं कि दो waves के superposition से लगग ऐसा ही pattern बनेगा तो basically इन दो अलग-अलग चीजों के साथ यह double slit experiment किया जा सकता है यही है double slit experiment लेकिन यहाँ point to be noted यह है कि double slit वाली पट्टी से particles कड़ों को भेजने पर दूसरी तरफ normal pattern मिलता है और double slit से waves यानि तरंगों को भेजने पर इस तरह का interference pattern मिलता है यह वाला experiment बहुत काम का इसलिए है क्योंकि हमको आखों से भले कोई चीज समझ में नहीं आ रही है microscope से भी देखने पर हमको कोई चीज समझ में नहीं आ रही है कि यह किस चीज से बनी है लेकिन इस experiment के दम पे हम यह पता लगा सकते हैं कि उसका बन्यादी nature क्या है किसी भी चीज का light का या बहुत चोटे चोटे particles का double slit experiment से उगजा pattern देखकर यह दावा किया जा सकता है कि कि किसी चीज का बन्यादी गुणधर्म wave की तरह है या particle की तरह है तो अपन को उस light वाली debate में इस्तमाल करने के लिए एक टूल मिल गया है अपन double slit experiment की मदद से यह पता कर सकते हैं कि light wave है या particle है तो देखते हैं double slit से light का क्या होता है double slit से light यानि प्रकाश को भेजने पर वही interference pattern दिखाई देता है जैसा की पानी की तरंगों के साथ दिखता है इसलिए इस प्रयोग के दम पर ये दावा किया जा सकता है कि light behaves like a wave प्रकाश का व्यवहार तरंगों के जैसा है यहां तक सब ठीक है ये एक normal experiment है इसमें दो अलग अलग तरह की चीजों से दो अलग अलग तरीके के नचीजी निकल रहे है असली खेल तब शुरू होता है जब सब atomic particles के साथ यही experiment किया जा सकता है बहुत ही सूक्ष मकण atoms के अंदर जो होते हैं जैसे की electrons वैग्यानिकों ने पहले यही समझ रखा था कि electrons बहुत छोटे ही सही लेकिन हैं तो कण ही particles ही हैं तो इनकी हरकतें भी particles वाली होनी चाहिए लेकिन जब electrons को double slit से भेजा गया तो चौकाने वाला interference pattern सामने आया यह वैसा pattern नहीं है मतलब electrons इतने चोटे-चोटे हैं तो slit से टकरा वगरा के यहाँ वहाँ फैल जा रहे हैं और फरजी में यह interference pattern बना दे रहे हैं तो ऐसा करते हैं कि एक बार में एक ही electron fire करते हैं एक एक करके electrons को slits के त्रू भेजते हैं बहुचार नहीं करते हैं जोड़ा समझ में आएगा क्या हो रहा है तो कुछ वैग्यानिकों ने एक electron gun ली और double slit की तरफ electrons दागने शुरू कर दिये एक बार में सिर्फ एक ही electron भीजा जाता है और दूसरे तरफ बन रहे pattern को observe किया जाता है पहले तो कुछ उस खाज समझ में नहीं आया लेकिन जब एक एक करके कई electrons दाग दिये गए slits की तरफ और फिर वो pattern देखा तो जोग गए slit पर दुबारा वही तरंगों वाला interference pattern दिख रहा था इसका मतलब ये था कि हर electron इंडिविज्वली अपने आप में अकेले ही एक wave की तरह बरदाव कर रहा है और एक ही electron दोनों slit से निकल कर आगे बढ़ रहा है ये बड़ी अजीब सी बात लग रही थी उस टाइम पर लेकिन चलो इसे भी सुईकार किया जा सकता है विज्ञान के विकास में कई बार दरसल ऐसी चीज़ें हुई है कि हमें लग कुछ और रहा है और है कुछ और लेकिन कहानी में असली climax तब आता है जब यही experiment इन electrons की उपर नजर रखते हुई किया जाता है विज्ञानिकों को काईदे से ये समझना था कि अगर हर electron wave है तो slit से निकलते हुए wave के रूप में वो कैसे दिखते हैं ये देखने के लिए double slit experiment को हलका सा modify कर दिया गया इसमें slits के उपर एक observation device लगाया गया जो वहां से निकलते हुए electrons को detect कर पाएं लेकिन इस observation device से देखने पर electron एक ही slit से निकलता हुआ दिखता है जैसे कोई particle निकलता है तो वह ग्याने को लगा कि यार हमारा observation device खराब होगा मतलब यह देखनी पा रहा है electron है तो wave ही हम interference pattern से कई बाज यह साबित कर चुके हैं कि electrons wave की तरह interference pattern दे रहा है तो वह सकता अपने device खराब हो क्योंकि इस बार waves वाला interference pattern नहीं बना था इस बार screen पर वही normal दो धारी वाला pattern नजर आया जो particles के साथ मिलता है इसी experiment को कई बार repeat किया गया कई साउधानिया बरती कहीं कि यार observation device में कुछ दिक्कत तो नहीं थोड़े और modifications किये गए किया कुछ और बिलती तो नहीं हो रही हमसे और कई बार experiments करने पर वही चीज सामने आई ये पाया गया कि जब भी experiment में slit के पास electron को देखने के लिए एक अतिरिक्त observation device लगाया जाता है तब particle वाला pattern मिलता है और जब slit पर नजर नहीं रखी जाती जब electron को नहीं देखा जाता तब experiment में तरंगों वाला interference pattern देखने को मिलता है मतलब जब electron को देखा नहीं जा रहा है कोई observer मौजूद नहीं है तब वो wave की तरह behave कर रहा है और जब एक observer वहां मौजूद है जब उसको देखा जा रहा है slit से निकलते हुए तब वो particle की तरह भेव कर रहा है एकदम इनोंने वक्त बदल दी है जजबाद बदल दी है जिन्दगी बदल दी यह मलतलब पागल बागल होगा है मतलब क्या लड़का लड़की तोड़ी है जो घर पे जंडू चंपू बने गूंते रहते हैं और इन्स्टाग्राम पे एकदम 5 स्टार वाली फोटो अपलोड करते है एलेक्ट्रॉन की बात हो रही है मतलब क्या बात है एक ही एलेक्ट्रॉन दूसरों के देखने से अपना नेचर बदल लेता है यह क्या बात हुई हाँ भाई नेचर बदल लेता है और यह सिर्फ एलेक्ट्रॉन पर लागू नहीं होती है बाकी सब अटॉमिक पार्टिकल्स एटम्स और मॉलिक्यूल्स की उपर भी यही प्रियोग करने पर यही बात सामने आती है कि जब कोई देखता नहीं है तो यह लोग वेव बने गूमते रहते हैं और जैसे ही यह नहीं देखा जाता है अब्जर्व किया जाता है यह पार्टिकल्स की तरह भीव करने लगते हैं और लाइट यानि प्रकाश के साथ भी ऐसा ही होता है हमने देखा कि डबल स्रिट एक्सपरिमेंट से पता लगता है कि लाइट एक वेव की तरह भीव कर रही है लेकिन यह पूरा सच नहीं है मैक्स प्लैंक, अलबर्ट आइनस्टाइन और दूसरे वेग्यानिकों ने 20-वी सदी की शुरुआत में कुछ प्रयोग किये और यह थाबित कर दिया तो फाइनली यह बात निकल कर आती है कि दुनिया की हर चीज वनियादी तोर पर पार्टिकल की तरह भी बहेव करती है और वेव की तरह भी बहेव करती है और कब कौन कैसा बहेव करेगा यह इस बात पर निर्भर करता है कि उसे कोई देख रहा है या नहीं देख रहा है कोई observer वहाँ मौजूद है या नहीं है reality is a wave function it collapses into something when observed हमारे आसपास की दुनिया तरंगों की तरह एक मिशृत अवस्था में मौजूद होती है और जब उसे देखा जाता है तो वह खुद को एक निश्चित रूप में प्रकट करती है ये क्या science है यार ये तो भीटी है हाँ तो बकैती है जो समझ मनी आता हो बकैती ही लगती है और इस बकैती का नाम है wave particle duality Albert Einstein की खोज उन शुरुवाती experiments में से थी जिन से light का dual nature सामने आया उसके बाद बाकी सब atomic particles में भी यही behavior देखा गया था ये dual nature बहुत सूक्ष मिस्तर पर देखने को मिलता है और साधारनता समझा नहीं जा सकता बहुत ही छोटे स्तर पर सूक्ष मिस्तर ये जगत को quantum कहा जाता है और वहाँ पर wave particle duality देखने को मिलती है इस तरह की चीज़ों से wave particle duality के आधार पर विज्ञान में एक नई धारा का जनल हुआ जिसे हम quantum mechanics के नाम से जानते हैं बीसवी शताबदी में physics दो मुख्य धाराओं में बढ़ जाती है एक जो साधारन जो हमारी समझ में आती है जिसे हम classical physics कहते हैं और एक जो quantum mechanics और relativity जो बहुत ही छोटे लेवल पर और जो बहुत high speed पर चीज़ें होती है वो सब modern physics में पढ़ाई जाती है जब मनुश्य को ये लगा कि वो सब कुछ समझने ही वाला है तब उसने चीज़ों को quantum लेवल पर देखा और एक अधने से double slit experiment ने दुनिया को लेकर उसकी समझ हिला कर रख दी मनुश्यों को नई सेरे से हैसास हुआ कि वो दुनिया के बारे में काफी कुछ नहीं जानते है इन प्रयोगों से विज्ञान की दुनिया में एक नया दरवाजा खुला जिसे हम quantum world कहते हैं जाते जाते कुछ popular references लेते जाईए एक बड़े मशूर प्रोफेसर हुए हैं प्रोफेसर रिचर्ड फाइनमेन physicist थे बहुत बड़े इनने Nobel Prize भी मिला और ये quantum electrodynamics के लिए इनने Nobel Prize मिला 1965 की बात है तो प्रोफेसर रिचर्ड फाइनमेन ये कहा करते थे कि जो wave particle duality है it is the central mystery of quantum फिर उनने एक बार सुधार करके खुद को कहा था कि it is the only mystery of quantum लेकिन ये काफी पहले की बात है अब धीरे धीरे हमें जैसे और research हो रही है तो हमें काफी सारी चीज़ें समझ में आ रही है लेकिन अभी भी ये रहसी बना हुआ है फिर भी quantum theory की जो काफी सारी चीज़ें है अब वो जादूई, रहसिमाई और बाबाओं वाली भकैती नहीं है अब वो real practical applications में खुद को प्रकट कर रही है quantum computing इसका सबसे चर्चे तुधारन है और इसी से जुड़े एक काम के लिए 2022 का physics Nobel Prize भी दिया गया है Einstein का Nobel Prize से क्या connection है और 2022 का Nobel Prize quantum से क्या, कैसे connected है ये अपने आप में एक अलग कहानी है उसके माइने क्या है ये सारी चीज़ें हम समझेंगे अगले वीडियो में और तब तक के लिए आपको ये वीडियो कुछ भी समझ में आया है अब तो उसको लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब, होसब कर दीजिए इस तरह की वीडियो में न सब्सक्राइबर घड़ जाने का रिस्क होता है पर ठीक है, जरूरी बात है आगे यही है, तो बात तो कतनी पड़ी ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत श्यक्रिया